फटाफट टेन सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। और आज का जो वीडियो है वह है साइंस पर आधारित है। टॉपिक है मानव रक्त परिसंचरण तंत्र, Human Blood Circulation System. <clears throat> यह इसका पहला वीडियो है। इस मानव रक्त परिसंचरण तंत्र पर आधारित और भी वीडियो जाएंगे जिनमें दस दस एम सी क्यू करके हम पूरा टॉपिक कवर करेंगे। तो वीडियो शुरू करने के पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। साथ ही लाइक भी कर दें और एक शेयर भी जरूर करें अपने फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम की खोज किसने की थी? A William Harvey, B W Walter, C Spencer, G Gregor Johann Mendel. इसका सही उत्तर होगा A William Harvey. William Harvey ने रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। दूसरा प्रश्न, रक्त परिसंचरण तंत्र का मुख्य कार्य क्या है? ए ऑक्सीजन को समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाना, बी भोजन को समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाना, सी अशुद्ध रक्त को फेफड़ों तक पहुंचाना, डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही उत्तर होगा डी उपयुक्त सभी। रक्त परिसंचरण तंत्र ऑक्सीजन को कोशिकाओं तक पहुंचाता है, भोजन को कोशिकाओं तक पहुंचाता है और अशुद्ध रक्त को कोशिकाओं से फेफड़ों तक पहुंचाता है। अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न, मनुष्य का हृदय कितने कोष्ठकों चैम्बर्स में बटा होता है? ए दो, बी तीन, सी चार, डी आठ। तो इसका सही उत्तर होगा चार, आलिंद और निलय, दो आलिंद दो निलय। अगला प्रश्न चार, पूरे शरीर का अशुद्ध रक्त किसके द्वारा हृदय तक लाया जाता है? ए फुफ्फुसीय शिरा पल्मोनरी वेंस, बी फुफ्फुसीय महाधमनी पल्मोनरी ऑर्टा, सी महाशिरा वेना कावा और डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर होगा महाशिरा वेना कावा। महाशिरा पूरे शरीर के अशुद्ध रक्त को हृदय तक लाता है। अगला प्रश्न, मनुष्य के हृदय में कितने वाल्व होते हैं? ए एक, बी दो, सी तीन, डी चार। मनुष्य के शरीर में कुल चार वाल्व होते हैं, तो इसका सही उत्तर होगा डी। अगला प्रश्न, एक सामान्य मनुष्य का हृदय औसतन एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? ए बहत्तर बार, बी छिहत्तर बार, सी अस्सी बार, डी बेरासी बार। इसका सही उत्तर होगा ए बहत्तर बार। एक सामान्य मनुष्य का औसत हृदय औसतन एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। अगला प्रश्न, एक सामान्य मनुष्य का हृदय एक धड़कन में कितना रक्त पंप करता है? एक धड़कन में कितना रक्त पंप करता है? साठ एम एल, सत्तर एम एल, अस्सी एम एल, सौ एम एल। तो इसका सही उत्तर होगा बी सत्तर एम एल। एक सामान्य मनुष्य का हृदय एक धड़कन में सत्तर एम एल रक्त पंप करता है। अगला प्रश्न आठवां, हृदय की क्रियाविधि आधारित है। ए संकुचन सिस्टोल पर, बी शिथिलन डायस्टोल पर, सी ए और बी दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हृदय की क्रियाविधि आधारित है सिस्टोल संकुचन और डायस्टोल शिथिलन पर। तो इसका सही उत्तर होगा सी ए और बी दोनों। तो सिस्टोल और डायस्टोल पर हृदय की क्रियाविधि आधारित है। अगला प्रश्न नौवां, हृदय के धड़कने की क्रिया के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए दोनों आलिंदों ऑरिकल्स का संकुचन होता है। दो दोनों निलयों वेंट्रिकल्स का संकुचन होता है। तीन दोनों का एक साथ शिथिलन होता है। उपरोक्त क्रियाओं का सही क्रम कौन सा है? पहले कौन सा होता है और बाद में कौन सा होता है? ए एक दो तीन, बी दो तीन एक, सी तीन एक दो, डी दो एक तीन। तो हृदय के धड़कने की जो सही क्रिया है, सबसे पहले दोनों आलिंद ऑरिकल्स का संकुचन होता है, फिर दोनों निलय वेंट्रिकल्स का संकुचन होता है, उसके बाद दोनों का एक साथ शिथिलन होता है। तो इसका सही उत्तर होगा ए एक दो तीन। पहले आलिंदों का संकुचन, फिर दोनों निलयों का संकुचन, फिर दोनों का शिथिलन। अगला प्रश्न है, रक्तवाहिनियों ब्लड वेसल्स के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, धमनियां आर्टरीज शुद्ध रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले जाती हैं। दो, सिराएं अशुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय तक लाती हैं। सी, धमनियां आर्टरीज, तीन, धमनियां आर्टरीज लाल रंग की होती हैं, सिराएं या वेंस बैंगनी रंग की होती हैं। उपरोक्त कथन में से कौन सा कथन सत्य है? ए एक दो और तीन, बी एक तीन और चार, सी एक दो और चार, डी एक दो तीन और चार। तो धमनियां आर्टरीज शुद्ध रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले जाती है, ये सही है। दूसरा, सिराएं अशुद्ध रक्त को शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय तक लाती है, ये भी सही है। तीसरा, धमनियां या आर्टरीज लाल रंग की होती हैं, ये भी सही है। चार, सिराएं या वेंस बैंगनी रंग की होती हैं, ये भी सही है। तो इसका सही उत्तर होगा डी एक दो तीन और चार। तो आज के लिए रक्त परिसंचरण तंत्र में इतना ही है। इसके दूसरे वीडियो में हम और फिर से दस एम सी क्यू लेके आएंगे रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में। तो आज के लिए इतना ही है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और कमेंट करें, साथ में शेयर भी कर दें। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबाएं, क्योंकि जल्दी ही और वीडियोज आपके लिए आने वाला है। तो आज के लिए इतना ही है, धन्यवाद।